Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो एक मध्यवर्गीय फैमिली होती है, जो गरीब परिवार होता है, जब अपना घर का काम शुरू करते हैं बड़ी मुश्किल से क्या है लोन वोन पास करा के या किसी से लोन जो है पैसे उठा के जो है मकान का काम शुरू करते हैं। बट होता क्या है दोस्तों कि उसका जो पैसा होता है, ठीक है, जो उसने लोन पे लिया है या फिर किसी से कर्ज कर्ज पे उठाया है, तो वो पैसा क्या उतरा भी नहीं होता है, उससे पहले ही मकान में क्रैक्स, दुनिया भर की क्रैक्स उसको दिखने लग जाती है, प्लास्टर में क्रैक्स, दीवारों में क्रैक्स, ठीक है। और जो प्लास्टर कराते हैं दोस्तों उसमें प्लास्टर भी क्या है अपने आप झड़ने लग जाता है, प्लास्टर में भी क्रैक्स आ जाती हैं। तो ये जो कमियां हैं दोस्तों, उसके बाद जो इंसान है जिसका जो है उसका पैसा, कर्ज का पैसा उतरा भी नहीं है, ठीक है, तो वो बड़ा परेशान हो जाता है, मतलब मन जो है रोने को होता है। तो इन सभी चीज़ों से अगर आप कंस्ट्रक्शन काम करा रहे हैं तो आज की मेरी वीडियो इसी के ऊपर है कि जब भी अगर आप चार इंची दीवार बनवाते हैं, ठीक है, तो आपको क्या चार इंची दीवार में बेसिकली कुछ चीज़ें बहुत ध्यान रखनी है, क्योंकि नौ इंची दीवार में फिर भी चलो ये है कि थोड़ी स्ट्रेंथ होती है उसकी, पर चार इंची दीवार में अगर आप ये चीज़ों ध्यान नहीं रखोगे तो क्या कहीं ना कहीं आपको परेशानी उठानी पड़ सकती है। तो ये वीडियो अंत तक देखिए, I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। तो साढ़े चार इंची दीवार आप जहाँ पे मकान में बनवा रहे हैं दोस्तों, तो वहाँ पे आपको जो विशेष ध्यान रखना है ताकि क्रैक्स वगैरह ना आए, प्लास्टर में क्रैक्स ना आए, प्लास्टर, ठीक है, तो ये चीज़ें आपने विशेष ध्यान रखनी है। तो वीडियो अंत तक देखिए, I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को Subscribe, Bell Icon को Press जरूर कीजिए। तो वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो पॉइंट है, जो हम साढ़े चार इंची दीवार जो हम बनाते हैं तो उसमें जो हमारा मोटार का रेशियो जो होता है, ठीक है, सीमेंट और सैंड का जो रेशियो होता है, हमें साढ़े चार इंची दीवार के लिए हमें एक चार से ऊपर नहीं लेके जाना है। अगर आप इसमें साढ़े चार इंची में एक पाँच, एक छः, एक सात का करोगे तो वो चीज़ें ना गलत हो जाएंगी। आप थोड़ी बचत तो करोगे, बट उस बचत के चक्कर में दोस्तों आप जो है नुकसान आपको आगे फ्यूचर में जो है आपको जब क्रैक्स देखने को मिलेगी तो फिर आप जो थोड़ा फायदे के लिए आप बड़ा नुकसान कर जाते हो, ठीक है। क्योंकि मकान जो है ये तो है नहीं दोस्तों कि एक साल दो साल, एक हमारा होता है कि हम ड्यूरेबल हम चाहते हैं कि दस बीस साल पंद्रह साल, तो उससे पहले कोई मेंटेनेंस भी ना आए उसमें, ठीक है। तो आपको जो है मसाला जो है उसमें एक चार का रेशो हमें रखना है, उससे कम, ठीक है, मतलब उससे ज़्यादा जो हमें नहीं लेके जाना है, ठीक है। ये चीज़ आपको विशेष ध्यान रखनी है। और अगर आपने अपना जो काम है किसी कॉन्ट्रैक्ट को विद मेटल दिया है, ठीक है, तो आपको ये चीज़ चेक करनी है, क्योंकि अगर आपने विद मेटल दिया है तो वो जो है कॉन्ट्रैक्टर, क्योंकि उसको तो अपनी बचत करनी है दोस्तों, ठीक है, तो वो एक चार कभी भी यूज नहीं करेगा। ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, वो चीज़ जो है कभी नहीं करेगा, तो बचत के लिए इसमें एक पाँच एक छः तक कर देगा। तो ये चीज़ें आपको जो है ध्यान रखनी है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद बात करते हैं कि जो हमारी साढ़े चार इंची दीवार होती है उसमें हम जो आधे वद्धे यूज ना करें, आधा पौना वगैरह ये यूज ना करें, ठीक है। कोशिश करें कि जो पूरी जो है आपकी जो कंप्लीट जो ब्रिक होती है, ठीक है, वही उसमें यूज करनी है, क्योंकि उसकी जो स्ट्रेंथ होती है पहले ही साढ़े चार इंची जो है कम होती है, ठीक है। तो उसमें हमें जो कंप्लीट ब्रिक यूज करनी है, क्योंकि जो जॉइंट्स पे जॉइंट आएगा तो फिर वहाँ पे क्रैक्स आने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो हमें जो है अपना पूरा जो है मतलब कि ब्रिक यूज करनी है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद बात करते हैं कि क्यूरिंग जो है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यूरिंग का फैक्टर देखो, जितनी अच्छी कंपनी की आप सोचते हो कि भी सीमेंट ले ले, ठीक है, और जितनी अच्छी कंपनी का आप चाहते हैं कि भी जितनी अच्छी आपकी ईंट हो, तो उतना ही मेन काम है आपकी क्यूरिंग का। क्यूरिंग मतलब तराई। तराई से ही दोस्तों जो आप सीमेंट और जो है आपकी जो वाल है स्ट्रेंथ जो मजबूती जो है वो आपकी पानी से की तराई से ही आएगी। तो उसको प्रॉपर जो है आपको कंटिन्यू पाँच छः सात दिन जो आपने कंटिन्यू तराई करनी ही करनी है आपको, ठीक है, तभी अपनी वो प्रॉपर मजबूती जो है प्राप्त कर पाएगी दीवार, ठीक है। उसके बाद जो है आपको जो प्लम बॉब होता है, जो आपका साउल जो सूत होता है, ठीक है, आपने प्लम बॉब से जो है वर्टिकल डाल के देखते हैं कि आपकी दीवार सीधी या नहीं नहीं सीधी है। कुछ मिस्त्री लोग जो क्या मेसन क्या करते हैं वो उसको कम यूज करते हैं। वो क्या करते हैं कि प्लास्टर में है जो उसको मेकअप कर जाते हैं, बट प्लास्टर में अगर होगा तो फिर वो आपका ही नुकसान है। अगर आपकी दीवार जो सीधी नहीं है, कहीं से उसमें एंडुलेशन है, ठीक है, तो फिर जो प्लास्टर उसमें ज़्यादा लगेगा, तो वो भी नुकसान आपका ही है, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद बात करते हैं कि कॉर्नर जो जॉइंट है, जैसे कि आप अभी वीडियो में देख रहे हैं कि कुछ मैसन क्या करते हैं कि जो हमारा मान लीजिए एक कॉर्नर है, ये हमारी ऑलरेडी एक दीवार बनी है, उसमें जो हम ये क्रैक ये जो जॉइंट हम मारते हैं, ठीक है, दीवारी से करते हैं, तो उसमें क्या है कि ये जो दीवार आप इसमें, तो उसका क्या है, दीवार का जो है रद्दा निकाल के उसके अंदर ये दीवार का रद्दा जाना चाहिए अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से आप करोगे तो क्या है, जो बॉन्डिंग होती है वो अच्छे से बनेगी। और आप बट क्या करते हैं मिस्त्री लोग कि ये जो दीवार होती है इसके साथ ही कर देते हैं बिल्कुल सटा के, ना कोई अंदर है ना कोई प्लास्टर उतार के चिपिंग करके है, ठीक है। तो उसमें क्या है, कुछ टाइम के बाद वहाँ पे क्रैक जो है आनी ही आनी है, आनी ही आनी है, आप कुछ कर लीजिए, ठीक है। तो ये जो अगर आप देख रहे हो वीडियो में तो आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो ये आपको दीवार में क्या है रद्दा निकाल के ये जो ईंटें हैं आधी ईंटें जो उसके अंदर जानी चाहिए, बिल्कुल देसी भाषा में बता रहा हूँ ये ठीक है। और आपको क्या करना है दोस्तों कि साढ़े चार इंची में हर चौथे लेयर पे आठ एम एम का सरिया आपको यूज़ करना ही करना है, ठीक है। अगर आपका कॉर्नर बन रहा है तो उसमें एल शेप में आप घुमा के जो सरिया यूज़ करने से होगा क्या कि जो आपका सरिया होता है, जो दूसरे वाली जो वाल होती है दोस्तों, कि उसके अंदर भी सरिया जो जाना चाहिए ताकि जॉइंट पे जो आपका कॉर्नर में जो आपका क्रैक्स ना आए, तो इसके लिए भी इसका यूज है। और जो है वाल की जो स्ट्रेंथ होती है, मजबूती मिलती है सरिया अगर आप यूज करते हो हर चौथे लेयर पे, ठीक है। बट गांव वगैरह में ये कोई यूज नहीं करता, बट आप अगर आप करवाते हो, क्योंकि आप एक टाइम पे वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है मकान बनाने का, ठीक है, तो ये चीज़ें आपने करना है। तो हर चौथे लेयर पे जो आठ एमएम का सरिया जो आपने जरूर दिलवाना है अगर आप साढ़े चार इंची दीवार बनवा रहे हो तो। ठीक है दोस्तों, उसके बाद बात करते हैं कि आप अगर आप जैसे कि वीडियो में देख रहे हैं कि अगर आपके पास विंडो है, ठीक है, तो विंडो अगर आप लगवा रहे हो वॉल में, तो विंडो आपको जब आप चिनाई कर रहे हैं दीवार की, आपको जो विंडो उसी टाइम पे लगवानी है, ठीक है। बट कुछ लोग ऐसा करते हैं कि बाद में विंडो लगवाते हैं, बाद में विंडो मंगाते हैं, बट उसमें क्या होगा कि साढ़े चार इंची दीवार तो आपकी ऑलरेडी है, तो उसमें बाद में आपकी जो है ब्रिक वॉल की जो है आप तोड़ाई करवाओगे, ठीक है, तोड़ाई कराओगे तो वो भी आपका नुकसान है, फिर कहीं से क्रैक्स भी आ सकती है क्योंकि साढ़े चार इंची दीवार है, ठीक है, तो फिर उसका फिक्सिंग का अलग से। बट अगर आप जिस टाइम पे आपकी दीवार की जो है चिनाई हो रही है, अगर उसी टाइम पे आप जो है अपना विंडो लगवा लगवा रहे हो तो उसमें क्या है, एक तो जो स्ट्रेंथ है वो भी मजबूती भी अच्छे से मिलेगी, ठीक है, आपकी तोड़ाई वगैरह का जो खर्चा है वो भी बच जाएगा, ठीक है। तो आपने अगर विंडो का आपका प्रोविज़न है वॉल में उस साइड, तो आपने जो है ड्यूरिंग जो कंस्ट्रक्शन टाइम है उसको फिक्सिंग करा देना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने बहुत ध्यान रखनी, नहीं तो क्रैक्स आने के चांसेस भी फिर बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। और एक चीज़ सबसे मेन इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूं कि जो आपकी मोटार होता है, जो आपका मसाला हम यूज़ करते हैं चिनाई में, ठीक है, उसका जो थिकनेस है, उसकी जो मोटाई है दोस्तों, वो 10 mm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं अभी कि कहीं कहीं पे जो है बहुत मोटा मसाला जो है, थिकनेस का मसाला जो है यूज़ किया गया है। उससे दोस्तों होगा क्या, उससे ये होगा कि जो है स्ट्रेंथ जो है वॉल की, ठीक है, वो कम हो जाएगी, क्योंकि एक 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 चीज़ की लिमिट होती है कि आपको इतने से ज़्यादा इतने से कम नहीं होना चाहिए। तो थिकनेस की जो है बात करें तो एक सेंटी मतलब 10 mm से ज़्यादा जो थिकनेस नहीं होनी चाहिए आपकी मोटार की, ठीक है। अगर आप बहुत ज़्यादा पंद्रह पंद्रह एम एम का मसाला भी अगर आप यूज़ कर रहे हो, क्योंकि कई जगह देखने को मिल जाता है ये चीज़ें, तो फिर कहीं ना कहीं जो है आपकी दीवार में क्रैक्स देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे दोस्तों, जो कि आपको जो है कंस्ट्रक्शन के दौरान अगर आप मकान बनवा रहे हो साढ़े चार इंची दीवार पे, तो ख़ास तौर पे आपको ये चीज़ें अप्लाई करनी ही करनी है, नहीं तो हमें क्या है अक्सर जो है हमें क्रैक्स देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों से अगर आप बचना चाहते हो तो ये चीज़ें आपको जो है घर बनाते टाइम जो हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। I hope दोस्तों आपको की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए। Thanks for watching, धन्यवाद।